Fire Boltt Dream smart watch set timing in 12 hours. जी हाँ दोस्तों, आप सभी चेकआउट कर सकते हैं कैसे आप सभी जो है इस तरीके की टाइमिंग सेट करेंगे, जहाँ पे आप देख सकते हैं टाइमिंग हो रही है सात बज के फोर्टी वन मिनट। मैं आप सभी को अपने एंड्रॉयड फोन में भी दिखा देता हूँ टाइमिंग कितनी हो रही है। देख सकते हैं यहाँ पे सात बज के इकतालीस मिनट हो रहा है। तो कैसे आप सभी इस तरीके की टाइमिंग सेट करेंगे। काफ़ी लोग कह रहे हैं कि जो हमें ट्वेंटी फोर आवर्स वाली जो टाइमिंग है उन्नीस बीस बाईस इस तरीके से बज रहा होता है, वो हमें समझ नहीं आता है। सो इट्स बेटर कि आप इस तरीके की सेटिंग कर लो। तो यहाँ पे मैं आपको दोबारा दिखा देता हूँ, आप सभी चेकआउट करो। टाइमिंग देख सकते हैं यहाँ पे सात बजकर बयालीस मिनट हो चुका है, ठीक है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले मैं इसको अनलॉक कर लेता हूँ। इसके लिए आपको दिखा देता हूँ इस तरीके से। देखो यहाँ पे लॉक स्क्रीन पर भी मेरा जो है सेम लॉक स्क्रीन पर भी आप टाइमिंग देख सकते हैं सात बजकर बयालीस। आप सभी लॉक स्क्रीन पर भी देख सकते हैं टाइमिंग हो रही है सात बजकर बयालीस मिनट, ठीक है। तो यहाँ पे मैं जो है अपना अनलॉक कर लेता हूँ वॉच को। इसके लिए आपको सेटिंग्स के ऊपर जाना होता है, ठीक है। सेटिंग्स के ऊपर जाने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको जो काफ़ी सारी सेटिंग मिलेगी, टॉप पे आपको मिलेगा नेटवर्क और इस तरीके से, ठीक है, इंटरनेट। यहाँ पे जाओगे सबसे लास्ट में भी इस तरीके से बैक करो, यहाँ पे आपको नहीं देखने को मिलेगा। डिस्प्ले पे जाएं, डिस इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि ये सेटिंग आपको डिस्प्ले में बिल्कुल भी नहीं मिलने वाली है। थोड़ा सा आप नीचे जाएंगे ना तो यहाँ पे आपको सिस्टम करके सेटिंग मिलेगी, इसके ऊपर आप क्लिक कर दो। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको जो टाइम देखने को मिलेगा डेट एंड टाइम, इसके ऊपर आप क्लिक करें। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे ऑटोमेटिक डेट एंड टाइम ये टर्न ऑन होगा और इस तरीके से दोनों ऑप्शन टर्न ऑन होगी, राइट। तो इनको आप ऑफ करें सबसे पहले। जैसे आप इसको ऑफ कर देंगे, ऑफ करने के बाद यहाँ पे आपको जो है इस तरीके से देखने को मिलेगा सेलेक्ट टाइम जोन। जी हाँ दोस्तों, आप सभी चेकआउट करें। ये जो है इनेबल होगा, ये सबसे बेकार चीज़ है, use twenty four hour format to, ये ये इनेबल होगा, इसको आप ऑफ करो। जैसे आप ऑफ करोगे ना आपका ऑटोमेटिकली ये जो इस तरीके से टाइमिंग में कन्वर्ट हो जाएगा, जो कि आप सभी चेकआउट करो। सात बजकर तैंतालीस मिनट हो चुका है। और इसको ऑफ करने के बाद सेलेक्ट टाइम जोन पे जाकर यहाँ पे आपको जो कोलकाता कर देना है। जी हाँ दोस्तों, इतना करने के बाद दोस्तों आप इसको बैक करें। बैक करने के बाद मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। ऑप्शंस को टर्न ऑफ करना है। देखो यहाँ पे टाइमिंग जो है आप सभी के सामने ये जो है चल पड़ती है। इस तरीके से टाइमिंग हर जगह जाओगे, हर जगह आपको ये वाली टाइमिंग देखने को मिलेगी। जहाँ पे भी जाते हैं आप सभी चेकआउट करें, ये टाइमिंग आपको देखने को मिल जाएगी। तो ये काफ़ी सही है टाइमिंग, इसमें जो है इतना ज़्यादा मुश्किल नहीं लगता है कि यार कितना टाइम हो रहा है। तो इस तरीके से आप जो है अपनी इस वॉच के अंदर जाकर जो है टाइमिंग को सेट कर सकते हैं। बाय द वे दोस्तों, यदि आपको जानना है कि मैंने कैसे कस्टम वॉलपेपर सेट किया तो आप इसके लिए मेरी चेकआउट कर सकते हैं वीडियो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और मैंने ये भी बताया कैसे आप इसके अंदर पासवर्ड लॉक लगा सकते हैं, और मैंने ये भी बताया कि कैसे आप इसके अंदर कैमरा एप्लीकेशन को यूज़ कर सकते हैं। सभी वीडियो जो है मेरे चैनल के ऊपर अपलोडेड हैं, जाके आप वॉच कर लो। काफ़ी मैंने यूजफुल वीडियो इस वॉच के ऊपर अपलोड की हैं और इन फ्यूचर में काफ़ी सारी वीडियोस लेके आने वाला हूं। जैसे कि काफ़ी लोगों ने मेरे से पूछा कि हम अपना यहाँ पे जो डेटा है एंड्रॉयड फ़ोन का इस वॉच के अंदर कैसे शेयर करें, तो वो भी आपका भाई बताएगा। तो आप ऐसा करो कि मेरे चैनल के साथ जुड़ जाओ, सब्सक्राइब कर लो यार, फ्री ऑफ कॉस्ट है, और साथ के साथ बेल आइकन को सेट कर दो ऑल पे, ताकि मैं ऐसे ही यूजफुल वीडियो अपलोड करूँ तो आपके पास वीडियोस का नोटिफिकेशन डेफिनेटली आना चाहिए। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। होप आपने इस वीडियो को देखकर अपना टाइम जो है सेट कर लिया होगा ट्वेंटी फोर आवर से लेकर यहाँ पे ट्वेल्व आवर में, राइट। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much guys.